Hello teachers, I welcome you on your very own YouTube channel Manoj Jangir classes. और आज की क्लास में जो है मैं आपको बताने वाला हूं कि आप क्लास जो है zoom app पर किस तरीके से शेड्यूल कर सकते हैं। और सिर्फ शेड्यूल करना ही नहीं बताऊंगा मैं, इसके साथ साथ ये भी बताऊंगा आपको कि आप उससे किस तरीके से शेयर कर सकते हैं स्टूडेंट्स के साथ और अपने फ्यूचर यूज़ के लिए या फिर एक तरीके से रिमाइंडर किस तरीके से सेट कर सकते हैं अगर आप रिमाइंडर भी उस क्लास का सेट करना चाहें तो। तो चलिए सारी चीज़ों के बारे में बात करते हैं। इसके लिए सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, आपको जाना पड़ेगा अपनी जो है zoom app पर। Zoom app पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो है आपको इस तरीके का जो है इंटरफेस कुछ मिल जाएगा। ऊपर जो है ऑप्शन मिल जाएंगे न्यू मीटिंग, ज्वाइन, शेड्यूल और उसके साथ साथ मिल जाएगा आपको स्क्रीन शेयर का ऑप्शन, शेयर स्क्रीन करके। शेड्यूल पे आपको जो है क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आप जो है आपके सामने इस तरीके से स्क्रीन अपीयर हो जाएगी और आपको वहां पर अपनी जो भी क्लास, जैसे मान लीजिए मेरी इकोनॉमिक्स की क्लास होती है, उसका नाम जो है आप लिख सकते हैं। नाम लिखने के बाद आपको डेट डिसाइड करनी पड़ेगी कि कौन सी डेट को जो है आप वो क्लास लेना चाहते हैं, एक, दो, तीन, दस, पंद्रह जो भी है। डेट के बीच में क्लिक करेंगे तो न्यूमेरिकल कीपैड आप कीपैड आपको मिल जाएगा। आपको जो है डायरेक्टली इस तरीके से भी वहां पर लिख सकते हैं। मान लीजिए मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ, एक तारीख लिख देता हूँ मैं और यहाँ पर मैंने कर दिया, ये सेट कर दिया है मैंने। आप इस तरीके से प्लस माइनस करके जो है चेंज कर सकते हैं। सेट पे क्लिक कर देता हूं मैं और जैसे ही सेट पर क्लिक करता हूं यहाँ पर जो है पूरा टाइम जो है यहाँ पर दिखा देता है। बाय डिफॉल्ट 40 मिनट का ही सेशन होता है, तो साढ़े ग्यारह भी अगर आप इसको करते हैं तो भी ये सेशन 40 घंटे तक कंटिन्यू रहे, 40 मिनट तक कंटिन्यू रहेगा, ना कि घंटे तक। तो 40 मिनट तक आपका सेशन कंटिन्यू रहेगा। फिर भी अगर आप इसमें कुछ चेंजेस करना चाहते हैं तो वो चेंजेस भी कर सकते हैं। आप ए एम और पी एम को इस तरीके से सिलेक्ट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। तो ये करके आप जो है यहाँ पर सेट कर दीजिए और यहाँ पर ये सारा सब कुछ सेट करने के बाद आपको क्या करना है, आपको ऊपर डन का बटन दिखाई दे रहा होगा, वहां डन पर जो है राइट हैंड साइड टॉप पर ये डन का जो है डन लिखा हुआ है। यहाँ पर जैसे मैं क्लिक करूंगा तो मैंने जो है, क्योंकि मेरी मेल आईडी से यहाँ पर मैंने लॉगिन किया हुआ है, तो यहाँ पर ये दिखा रहा है कि अगर आप किसी को एक्स वाई जेड कोई भी पर्सन है उसको अगर आप यहाँ पर मेल के थ्रू आप सेंड करना चाहते हैं सेंड कर सकते हैं। बाकी मैं ऐसा करता नहीं हूँ तो मैं ये मेल को डिस्कार्ड कर देता हूँ और यहाँ पर इस तरीके का ऑप्शन मिल जाएगा। तो अगर आप मीटिंग अभी के अभी स्टार्ट करना चाहते हैं टॉप वाला बटन दबा दीजिए। आप अगर इसको फ्यूचर के लिए अपने कैलेंडर में ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर राइट का ऊपर बटन आपको दिखाई दे रहा है, आप वहां पर क्लिक कर सकते हैं। पांच मिनट पहले जो है आपको इसका रिमाइंडर मिल जाएगा। टाइम आपको सेट करना पड़ेगा सारा का सारा जो भी टाइम आप चाहते हैं।
तो वो टाइम आपको यहाँ पर मिल जाएगा। इवेंट की तरह आप इसे सेव भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पर ये करना नहीं चाहता हूँ, तो मैंने जो है यहाँ पर इसको डिस्कार्ड कर दिया है। ऐड इनवाइटीज़, आप इनवाइटीज़ को इनवाइट कर सकते हैं, यानी कि पार्टिसिपेंट्स को इनवाइट कर सकते हैं जीमेल के थ्रू, मैसेजेस के थ्रू या ट्रू कॉलर के मैसेज के थ्रू भी आप इनवाइट कर सकते हैं। मैं कॉपी टू क्लिपबोर्ड पर क्लिक करता हूं। अब मेरे पास जो है क्लिपबोर्ड पर वो ऑप्शन आ चुका है। अब मैं जो है यहाँ पर अपने बच्चों के जो मेरा ग्रुप है उस ग्रुप में मैं यहाँ पर जाता हूँ और ग्रुप के अंदर जो मैं यहाँ पर इस तरीके से कॉपी पेस्ट कर दूंगा। तो इस तरीके से पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आ जाएगी। और यहाँ पर जैसा कि आप देखेंगे कि नीचे यहाँ पर मीटिंग आईडी, पासवर्ड है, इस तरीके का लिंक है। मैं आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखा देता हूँ कि किस तरीके से जो है ये इस तरीके से यहाँ पर ये आप देख सकते हैं। तो ये ZOOM MEETING का लिंक है, डायरेक्टली बच्चे यहाँ पर इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो वो आपकी मीटिंग को जो है ज्वाइन कर लेंगे। यहाँ पर इस तरीके की कोई भी प्रॉब्लम जो है आपको नहीं आएगी। तो इस तरीके से आप जो है जूम पर मीटिंग को आ, क्या कर सकते हैं, शेड्यूल कर सकते हैं। कैलेंडर में उसे आप जो है अटैच भी कर सकते हैं ताकि फ्यूचर के लिए रिमाइंडर रहे आपके लिए। और जब भी आप मीटिंग स्टार्ट करना चाहें आप स्टार्ट मीटिंग पे चले जाइए या फिर बैक जाएंगे तो आपको वहां पर मीटिंग जो है अपनी यहाँ पर स्क्रीन पर जो है शेड्यूल हो जाएगी। तो इस तरीके से आप जो है अपनी मीटिंग शेड्यूल कर सकते हैं। वीडियोस जो मैं इस तरीके के बनाता रहता हूं, अगर आपको अच्छे लगते हैं, कहीं पे भी हेल्प होती है इनसे, लाइक करना ना भूलें और जो है इसको शेयर कर दीजिए अपने कलीग्स के साथ, यानी बाकी टीचर्स के साथ। आपका प्यार और सपोर्ट बहुत ज़्यादा रिक्वायर्ड है। कोई आप, अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है इस ऐप को यूज़ करने में तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट जो है ड्रॉप कर सकते हैं। Definitely as soon as possible मैं कोशिश करूंगा आपके जो भी प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन करने की। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में टीचर्स। आई होप आपका आज का वीडियो आपने एंजॉय किया होगा। अगर इसी तरीके की वीडियोस देखना चाहते हैं, बेल आइकन पर प्रेस करके सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को दबाना ना भूलें ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल जाए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you teachers, thank you so much for giving your precious time.